असलाम अलाइकूम, कैसे हैं आप सब? आज में आप सब के साथ एक लबाबदार की रेसिपी शेयर करूंगी इंशाला आपको ये रेसिपी जरूर पसंद आएगी बहुती आसान तरीका बताएंगे हम आज बहुती स्वाद अच्छा रहेगा इसका रेस्टोरेंट जैसा स्वाद आएगा बिल्कूल इसका तो आप ये रेसिपी एक बार जरूर ट्राइ करिएगा और पसंद आए तो प्लीज मुझे सपोर्ट जरूर करना तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले हम यहाँ पर प्याज और टमाटर का पेस्ट तयार करेंगे एक प्याज ली है मैंने यहाँ पर उसको इस तरीके से बड़े बड़े स्लाइस कर लिया है मैंने उसके बार यहाँ पर लिया है मैंने एक टमाटर उसको भी मैं इसी तरीके से बड़े बड़े टुक गेल कोषी हम यहां पर इसमें एट करेंगे के तो टमाटर प्याज एट कर्दउंगी में यहां पर इसमें मिक्सी में और इसको रखने के बाद यहां पर पीड मेने वो जो काजू भीगविवे थे ना वह जो जो यहां को तैयार है यह अब हम यहां पर ग्रेवी बनाएंगे तो एक लबाबदार बनाएंगे हम तो इसके लिए इस तरीके की चोड़ी कडाई या फिर चोड़ा बरतन ही हमको लेना है क्योंकि इसमें स्पेस थोड़ा जादा चाहिए इसलिए और एट कर दिया यहां पर मैंने इसम कुछ देर फ्राइ होने देंगे हम और उसके बाद में यहां पर अद्रक लसन का पेस्टेट कर दूंगी है कि गेस यहां पर हम बिल्कुल धीमी रखेंगे इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहां पर मैं इसमें थोड़ा सा पानी एट कर दूंगी तक यह जले नहीं अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक बार और उसके बाद यहां पर जो हमने पेस्ट पिसा था ना भी प्यास टमाटर और काजु का वो यहां पर इसमें मैं एट कर दूंगी चला लेंगे हम इसको और इसको दो से तीन निर्ट तक हम भूनेंगे जब तक यह अच्छी तरीके से भून न जाए दीमियाश पर हम इसको भून लेंगे जब तक इसका ओई उपर न आ जाए तब तक चलाते रहेंगे क्योंकि इसमें काजु डली वी है तो वह बहुत जल्दी चिपकती है जो जल सकता है हमारा मसाला इसलिए हम यहां पर चलाते रहेंगे और इसको भून लेंगे आप देख सकते हैं यहां पर यह जो हमारा पेस्ट था वो अच्छी तरीके से भून गया है यहां पर इसमें जो ओईल था वो उपर आ चुका है अब यहां पर मैं इसमें लाल मिर्शी पावडर एट कर दूंगी और थोड़ी सी हांपर मैं इसमें हल्दी एट कर देंगे उसके बाद मिक्सी में जो हमारा थोड़ा बहुत पेस्ट बज गया था उसमें ही मैं थोड़ा सा पानी एट करके इसमें एट कर दूंगी मिक्स कर लेंगे हम इसको और अब हम इस मसाले को बून लेंगे दिम्याज पर लेंगे कोई भी ग्रेवी हम बनाते हैं अगर उसमें मुमफली के दाने या फिर काजू एट करते हैं हम तो हमको वहाँ पर ध्यान रखना जरूरी होता है क्योंकि ये दोनों चीज़े बहुत जल्दी लगती है कड़ाय में चिपकने लगता है तो इससे हमारा मसाला जल सकता है तो हमको ध्यान रखना है चलाते रहेंगे हम और मसाले को भून लेंगे आप देख सकते हैं ग्रेवी कितना अच्छा दीख रहा है यहां पर और इस रेसिपी का टेस्ट बिल्कुल आपको होटल जैसा ही लगेगा लेकिन हम इसे घर में बना रहे हैं तो यह बिल्कुल फ्रेश रहेगी यहां पर मैं इसमें थोड़ा नमक एट कर रही हूँ और उसके बाद यहां पर मैं इसमें गरम मसाला एट करूँगी गरम मसाला मैंने किचन कींग का लिया है आपके पास जो भी हो वो आप एट कर सकते हैं इसमें आप चाहें तो घर का पिसावा भी एट कर सकते हैं आपके पास मार्केट का कुछ दूसरा है मसाला तो वो भी आप इसमें एट कर सकते हैं मिक्स कर लेंगे हम इसको और गून लेंगे मैं आपके लिए हर रोज न्यू न्यू रेसिपी लेकर आती हूं तो प्लीज आप मुझे सपोर्ट करते रहना मसाला यहाँ पर हमारा भून चुका है आप देख सकते हैं अब यहाँ पर हम इसमें अंडा एट करेंगे तो अंडे एट करने से पहले हमें यहाँ पर थोड़ा सा अंडे को एक कटोरी में निकाल के हम चेक करेंगे क्योंकि काफी बार ऐसा होता है कि अंडर से अंडा खराब भी निकलता है तो हम इसको एक कटोरी में या फिर प्लेट में लेकर ही हम देखेंगे उसके बाद ही हाँ पर हम इसको एट करेंगे ग्रेवी में मैं यहाँ पर तीन अंडे का इस्तिमाल कर रही हूँ और उसको इस तरीके से दूर दूर हमें रखना है और इसलिए मैंने आप से बोला था है कि हमें यहाँ पर थोड़ा सा कड़ाई टाइप बरतन ही लगेगा यहाँ पर इसको अंडे मैंने यहाँ पर इसमें एट कर दिये हैं और अब हमारी गेस की जो फ्लेम है बिल्कुल धीमी रहेगी क्योंकि इसको हम ऐसे ही बिना पानी एट करें भुनेंगे तो मसाला चेटने का डर रखता है इसलिए काली मिर्ची का पावडर यहाँ पर मैं अंडे के उपर एट कर दूँगी उसके बाद बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा नमक एट कर देंगे क्योंकि मसाले में मैंने पहले भी नमक एट कर दिया है इसके बाद यहांपर मैं इसमें हरी मिर्ची एड़ करेंगे हम हरी मिर्ची को मैंने इस तरिके से लंबा-लंबा कट कर लिया है एक की दो करके और इसको भी हम यहांपर इसमें रख देंगे मसाले में यह भी थोड़ा भून जाएगा धन्यापत्ती एड़ कर देंगे हम यहाँ पर और यह सारी प्रोसेस करते वक्त गेस हमारी बिल्कुल धीमी रखनी है हमें धाग देंगे अब हम इसको और दो से तीन निट तक हम इसको ऐसे ही पकने देंगे और उसके बाद यहाँ पर हमारा जो अंडे थे वो हो चुके हैं त अची तरीके से तीन निट के पहले हम धक्का नहीं खोलेंगे क्योंकि अगर अंडे कच्छे रह गए तो फिर हमारा मसाला भी चेटने का डर रहेगा अगर हम डबल से फिर इसको धक्कर पकाएंगे तो और यहाँ पर जो है लाइट चली गई थी इसलिए मैं मोबाइल के फ अची एक प्लेट में हम यहाँ पर सर्फ कर लेते हैं हम इसी तरीके से अंडे के साथ ही हम अंडे को निकालेंगे आप देख सकते हैं और इसको इस तरीके से सर्फ कर लेंगे मैंने यहाँ पर तीन अंडे का ही इस्तिमाल किया है ग्रेवी हम इसमें रख देंगे थोड़ा ग्रेवी में अंडे एट करने से पहले अगर आपको लगता है कि आपका मसाला कम ने तो आप उसमें थोड़ा सा पानी एट कर देंगे ताकि जब हमारे अंडे हम उसमें एट करेंगे तो वो पानी हेल्प करेगा मसाले को चेटने नहीं देगा एक लबाबदार बनकर तयार है बहुत आसान तरीका बताया है मैंने और आपको बहुत पसंद आने वाली यह रेसिपी अगर आप एक बार बना लेंगे न तो आप इसे बार बार बनाएंगे तो प्लीज आप एक बार जरूँ ट्राइ करेगा मेरे कहने पर और अगर आप को यह पसंद आए प्लीज आप लाइक कर देना शेर कर सकते हो आप अपनी फेमिली में और अगर आप न्यू है तो प्लीज मुझे सपोर्ट करना मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना आप एसे ही मुझे सपोर्ट करते रहों मैं आपके लिए न्यू न्यू रेसिपी लेकर आती रहूंगी इन्शा अल्ला